किसान भाइयों, अगर आप आंवला लगाना चाहते हैं या फिर बागवानी करने का सोच रहे हैं तो आपको ये कन्फ्यूज़न है कि मैं कौन से पौधे लगाऊं या किसकी बागवानी करूं या कौन से फलदार वृक्ष लगाऊं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज हमारे साथ संतोष जी हैं जो पिछले सात सालों से एग्रीकल्चर में ये जो बागवानी है horticulture में वो बगीचों को टेक्निकल गाइडेंस देने का काम कर रहे हैं। जो बगीचा लगाने वाले जो भी लोग हैं उनको टेक्निकल तरीके से गाइड कर रहे हैं, तो वो आज हमारे साथ है। आज वो आपको बताएंगे कि अगर आप बागवानी अगर आप करना चाहते हैं तो उसमें कौन से प्लांट लगाएं, कौन सा आपके लिए बेटर रहेगा, और अगर आप आंवला लगा रहे हैं तो उसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, ये सारी चीज़ें आज आपको संतोष जी क्लियर करेंगे। संतोष जी, हमारे सभी दर्शकों की तरफ से आपका बहुत-बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
मैं आपसे जानना चाहूँगा, हमारे जो दर्शक आपको देख रहे हैं, तो अगर हम जैसे आज हम ये आंवले का बगीचा, आंवले के बगीचे में आए हुए हैं, तो सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि जो आंवला है उसके क्या फ़ायदे हैं कि किसान आंवला ही क्यों लगाए, वो फ़ायदे आप मुझे बता दीजिए।
जी सर। जी जी सर। जी सर। सबसे ज़रूरी बात यह है सर, कैसी भी मिट्टी में अपना आंवला हो सकता है। इसका पीएच छः से दस तक के बीच में अपन आंवला लगा सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
जहाँ पानी की कमी है वहाँ भी इसको ला सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
और आजकल क्या है, बहुत ज़्यादा पानी की कमी है, ज़मीन और ज़मीन भी ऐसी उबड़ खाबड़ है, पानी नहीं है, तो जिसका पीएच अपना मेंटेन छः से सात आठ नौ दस तक ला सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
और इसमें कोई दिक्कत नहीं है, अपन दो तरीके से ला सकते हैं, थाला और बाई ड्रिप।
अच्छा, थाला से भी लगा सकते हैं और ड्रिप से भी लगा सकते हैं, दोनों चीज़ों से।
हाँ सर, बिल्कुल सर। हाँ,
जैसा कि इन्होंने बताया कि एक तो इसमें ज़्यादा अपने को केयर करने की ज़रूरत नहीं है कि अपन थाला में भी लगा सकते हैं और ड्रिप में भी लगा सकते हैं, यानी बिना ड्रिप के भी अब अगर आप आंवला लगाना चाहते हैं तो वो लगा सकते हैं, ये संतोष जी का कहना है।
जो छोटे किसान हैं उनके पास ड्रिप अवेलेबल नहीं है, वो थाला ला सकते हैं,
बिल्कुल बिल्कुल। अगर आपके पास में ड्रिप अवेलेबल नहीं है, ड्रिप आप नहीं लगा सकते हैं, तो थाला विधि से बिना ड्रिप के भी आप आंवले की खेती कर सकते हैं। और आपकी ज़मीन चाहे कैसी भी हो, ज़मीन अगर खराब ज़मीन भी है, लवणीय भूमि है, तो उसमें भी आंवला है वो अच्छी तरह से हो जाएगा।
डेफिनेट हो जाता है।
तो ये इस आंवले का बेनिफिट है। इसके अलावा संतोष जी और कोई?
देखो, इसको लगाने के लिए अपन ला सकते हैं फरवरी मार्च और इधर जुलाई अगस्त।
अच्छा अच्छा।
हाँ, दो सीजन में ला सकते हैं। उसमें कुछ नहीं करना है, प्रिपरेशन करने के लिए अपन ज़मीन को एक लेवल में करना है, उसके बाद गड्ढे खोदने हैं।
बिल्कुल।
गड्ढे खोदने हैं किस मतलब पाँच मीटर पाँच हो सकते हैं, कुछ सात बाई सात मीटर पे खोदने हैं, जैसा अपन।
एक आइडियल जो दूरी है छः बाई छः की अपन कह सकते हैं, छः बाई छः मीटर पे इसके गड्ढे खोदने हैं।
हाँ सर, हाँ जी सर, हाँ। और एक एक बाई एक का एक गड्ढा खोद के इसमें सड़ी हुई गोबर की खाद है और एन पी के में नाइट्रोजन फास्फोरस पोटास तीनों मिक्सर और कोई भी ऐसे अपना फोरेट वगैरह डाल सकते हैं, या डस्ट में रिजेंट आता है उसको कीट वीट नहीं लग सकती, इस तरह उसको गड्ढे में डाल सकते हैं पहले प्लांट लगाने से पहले करने के हाँ।
जी। जी। बिल्कुल। ये गड्ढा तैयार करने की जब अपन फार्म तैयार कर रहे हैं उस टाइम की ये आप बता रहे हो गड्ढा तैयार करना है।
जी जी सर, हाँ जी सर।
अच्छा अच्छा।
उसके बाद लगाने, अब प्लांट लगा देंगे।
जी।
उसके प्लांट लगाने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, बस खाली देखना है, पानी देना है।
जी।
उसके आसपास घास वास नहीं है, कोई और कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वो देखना है खाली लगाने का, और कोई दिक्कत नहीं है।
जी जी।
और इसका जो ऐसे ही अपन पानी देना है, और कोई इसमें ज़्यादा कोई बीमारी भी नहीं आती है।
जी।
तो बस।
ये सब मेरे हिसाब से ये सबसे बड़ा बेनिफिट है।
हाँ सर।
जैसे अपन बेर की अगर बात करें तो बेर में फल मक्खी वगैरह आती है और हम भी जैसे फील्ड में जाते हैं तो काफ़ी सारे किसान हैं वो बेर के जो पौधे हैं उनको उखाड़ते भी हैं।
हाँ। मलमक्खी आ जाती है। जी सर। जी जी। जी सर।
तो आपका कहना ये है कि इसमें बीमारियां नहीं आती है, कम आती है।
कम आती है, कोई आती है पत्ती है और कोई माहू है, मच्छर वगैरह आते हैं।
जी।
बाकी ये फ्रूट भी कभी कभी पड़ते हैं, उसमें बोरेक्स का स्प्रे कर दो, बोरन का स्प्रे कर दो, फिर कोई दिक्कत नहीं है।
जी जी।
और आप इसमें ज़्यादातर जैविक का भी उपयोग कर सकते हैं, उसका भी रेट अच्छा है जैविक वाला भी।
जी जी। जी जी।
उसमें जैविक में कुछ नहीं करना है, गुड़ लेना है, बेसन लेना है, वेस्ट डिकम्पोज लेना है, उसका बाय ड्रिप चला दो, स्प्रे भी कर दो।
जी। वेस्ट डिकम्पोजर का अगर स्प्रे कर रहे हैं तो उससे बेस्ट रिजल्ट है आपके इसमें।
जी हाँ, अच्छा बेनिफिट है सर। हाँ सर, मैंने किया है इसका रेट।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
इसके अलावा आंवले के और कोई फ़ायदे जो आप किसानों को बताना चाहते हैं कि इस तरह से हमारे लिए आंवला बेस्ट है, क्योंकि आज का हमारा मोटिव ये है कि मैं भी अगर मुझे कोई पूछता है तो मैं भी कि, अ, किसानों को आंवला ही रिकमेंड करता हूँ कि अगर आप ज़्यादा किसान पौधों की देखभाल नहीं कर पाते हैं तो आंवला आपके लिए बेस्ट है।
जी। नहीं, उसमें क्या है, अब आप आंवले से अपन मुरब्बा है, अचार है, शैम्पू है, बहुत सारे अपने खाने पीने के यूज़ में भी आ रहा है, तो इससे बहुत सारे बेनिफिट है।
ये जी। जी जी। जी।
फ्यूचर में इसको डॉक्टर के नाम से उपाधि दी जाएंगी, इसे बोलते हैं इसको, तो ये भी काम आएगा आगे चल के।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और कोई आपका किसानों को आंवला को लेकर कोई?
और इसमें इंटरक्रॉप भी ला सकते हैं बीच में।
अच्छा, ये जो बीच में जो जगह आप देख पा रहे हैं, जैसे छः बाई छः की या पाँच बाई पाँच मीटर का जो इसमें जो गैप होता है पौधे से पौधे में।
हाँ, जो गैप फीलिंग है। हाँ, इसमें सबसे बढ़िया लगाओ तो मूंग लगती है, इसमें नाइट्रोजन प्लांट को फ़ायदा रहता है।
जी।
ढेंचा ला सकते हैं कि उसमें बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन होती है, हमारे प्लांट को बहुत अच्छा रहता है, ये सबसे बेटर रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। किसान भाइयों, इनका संतोष जी का ये कहना है कि जो बीच में जो जगह है उसमें हम इंटरक्रॉपिंग भी कर सकते हैं। जैसे दूसरी फसलें हैं, जैसे नींबू है, नींबू में अगर इंटरक्रॉपिंग करते हैं, जैसे अगर हम कुकुरबिट्स लगाना चाहिए तो उसमें डिजीज़ आ जाती है, ठीक है, ले, लेकिन ये जो आंवला है वो खुद रेजिस्टेंट है इस चीज़ से।
जी सर। उस सर बहुत सारे फंगल आते हैं, इसमें नहीं आएंगे। हाँ जी सर,
आंवला वो खुद रेजिस्टेंट है, तो बीमारियां काफ़ी पहले से काफ़ी कम लगती है इसमें।
कम लगती है इसमें।
तो अगर आप ये चाहते हैं कि हमें कम देखभाल करनी पड़े और एक अच्छा प्रोडक्शन मिले तो आंवला आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, आंवला आप लगा सकते हैं। अगर एक बार आपका पौधा, आपका बगीचा अगर तैयार हो जाता है, एक बार फ्रूटिंग देने लायक हो जाता है, तो फिर उसके बाद में ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हम संतोष जी फील्ड में हम जाते हैं तो आंवले के जो बगीचे के जो मालिक होते हैं तो उनका ये सिस्टम होता है, जैसे आंवला उन्होंने लगा दिया और बगीचा तैयार कर दिया, जब फ्रूटिंग आने लग जाती है तो उस टाइम पे जो भी आंवले को ख़रीदने वाले होते हैं तो उनको वो एक साथ ही ठेके पे दे देते हैं कि एक पौधे के मुझे इतने रुपए चाहिए, वो अगला तोड़ के लेके जाएगा और उनको
जी। जी जी। जी। नहीं, वो तो अपनी अपनी डिपेंड करता है, उसमें किसान ही बेच सकते हैं, मार्केट लें तो अच्छा पैसा मिलेगा उनको, अच्छा पेमेंट मिलेगा।
जी। जी। जी जी। जी।
जैसे मार्केट में दिल्ली है, जयपुर है, तो अच्छा पेमेंट मिल जाएगा ले।
जी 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 जी। हाँ, वो किसान की चॉइस है कि वो किस तरह से बेचना चाहते हैं, लेकिन अगर एक बार अगर आपके पौधे फ्रूट देना स्टार्ट कर देते तो फिर किसान फ्री रहता है, उसे ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ बस। जी जी सर। सर ये अपना ढाई तीन साल का प्लांट है, उसमें फ्रूटिंग आ गई है सर, देख सकते हैं इसमें अच्छी फ्रूटिंग है सर, देखो सर।
जी। जी जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, इसमें फ्रूटिंग आ रही है, बिल्कुल आ रही है फ्रूटिंग।
अभी इसका है, इसमें अब क्या है, साइज बढ़ाने के लिए इसमें कुछ नहीं करना है, अगर देना है तो स्प्रे कर दो, एक उन्नीस उन्नीस स्प्रे कर सकते हैं अपन, या जीरो जीरो पचास की स्प्रे कर सकते हैं, उससे बहुत रिजल्ट अच्छा रिजल्ट आता है।
जी। जी जी जी। जी जी जी।
ये पौधा कितने साल का है?
ये तीन साल का है सर।
तो बेसिकली जो आंवला है वो कितने साल में अपनी उपज देना स्टार्ट कर देता है?
सर ढाई से तीन साल में देने लग जाता है। थोड़ा हाँ मैं तीन साल में लग जाता है।
तीन साल मैक्सिमम वो उपज देना स्टार्ट।
थोड़ा सा अपने पर केयर करने के ऊपर होता है सर।
अच्छा, और दूसरा जैसे आंवले की अगर पौधे की एज की बात करें कि कितने साल तक वो फल देता है हमें?
कम से कम ये सर मान लो दस साल पंद्रह साल तक देता ही है कंटिन्यूस।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। संतोष जी बहुत बहुत धन्यवाद आपके, आपने जो किसानों को जानकारी दी है। उम्मीद करूंगा कि किसानों को ये आपकी जानकारी पसंद आएगी और आपने जो समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।